हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सब लोगों का एक नई वीडियो में स्वागत करते हैं। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे विलियम शेक्सपियर के जीवन परिचय के बारे में। और दोस्तों, ये इसके ऊपर दूसरी वीडियो है, इससे पहले भी इनके जीवन परिचय के बारे में मैं एक वीडियो बना चुका हूँ और इस वीडियो में मैं इनके कुछ नए फैक्ट्स को लेकर के आया हूँ। तो चलो दोस्तों, आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। आज की वीडियो सबसे पहले थोड़ा सा इनके बारे में हो जाए कि इनका नाम क्या है, विलियम शेक्सपियर। इनका जन्म दोस्तों हुआ 26 अप्रैल 1564 को इंग्लैंड में हुआ, स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन में। इनके पिता का नाम जॉन शेक्सपियर और इनकी माता का नाम मैरी शेक्सपियर। इनकी पत्नी का नाम एनी हथावे था दोस्तों। क्या था? एनी हथावे था। दोस्तों इनके तीन बच्चे थे, एक का नाम सुसाना था, दूसरे का नाम इनके ट्विंस थे हैमनेट और जुडिथ दोस्तों। तो चलो एक बार फिर डिस्कस कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं इनके जन्म, यानी कि इनका जो जन्म हुआ था विलियम शेक्सपियर का वो कहाँ हुआ? स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन में, वारविकशायर, इंग्लैंड में दोस्तों। ओके, और बेप्टाइज्ड क्या होता है? अर्थात ये एक क्या होती है, इंग्लैंड में एक सेरेमनी टाइप की होती है दोस्तों, जो कि इनके जन्म के तीन दिन बाद मनाई जाती है। तो बेप्टाइज डेट इनकी थी 26 अप्रैल 1564 को इनकी मृत्यु हो गई 23 अप्रैल 1616 को, और उस समय इनकी आयु कितनी थी? बावन वर्ष। कहाँ हुई? स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन, वारविकशायर, लंदन में ही इनकी डेथ हुई। दोस्तों इनका resting place okay church of the Holy Trinity Stratford upon Avon ही है। और ये प्ले राइट, पोइट और एक्टर के रूप में इन्होंने काम किया दोस्तों। एक्टिव ईयर इनकी मानी जाती हैं, अगर मैं बात करूं तो पंद्रह सौ पिचासी से लेकर के सोलह सौ तिरासी, और ये एलिजाबेथन तथा एलिजाबेथन तथा जैकोबियन एज से बिलोंग करते थे और इंग्लिश रेनेसा मूवमेंट थी उसमें। इनकी पत्नी का नाम एनी हैथवे था, जिनसे उनकी शादी हुई थी पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दोस्तों। इनके बच्चे तीन बच्चे थे, सुसान, सुसाना, ओके, हैमनेट और जुडिथ। ओके, इनके पिता का नाम जॉन शेक्सपियर और इनकी माता का नाम मैरी आर्डेन था दोस्तों। तो अब आपको बेहतरीन तरीके से पता लग गया होगा दोस्तों कि इनके बारे में थोड़ा सा बेसिक जानकारी हमने दे दी। अब हम बात करेंगे आगे दोस्तों।
विलियम शेक्सपियर अंग्रेजी के कवि, काव्यात्मक के विद्वान, नाटककार, अभिनेता थे। मैं पहले भी बता चुका हूँ ये दोस्तों जो है बहुत अच्छे नाटककार और एक्टर भी थे, साथ ही साथ ये पोइट भी थे दोस्तों। उनके नाटकों का लगभग जितने भी सभी प्रमुख भाषाएँ हैं उन सभी प्रमुख भाषाओं में उनका अनुवाद किया गया। और इनका आरंभिक जीवन दोस्तों कैसा था जरा डिस्कस करते हैं। विलियम शेक्सपियर जो है वो जॉन शेक्सपियर तथा मैरी आर्डन के बड़े पुत्र एवं तीसरी संतान थे, ज्येष्ठ पुत्र एवं तीसरी संतान थे। इनका जन्म स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन में हुआ। बाल्यकाल में उनकी शिक्षा स्थानीय फ्री ग्रामर स्कूल में हुई। पिता की बढ़ती हुई आर्थिक कठिनाइयों के कारण उन्हें पाठशाला छोड़कर छोटे मोटे धंधों में लग जाना पड़ा। जीविका के लिए उन्होंने लंदन जाने का निश्चय किया और इस निश्चय का इनका एक दूसरा कारण ये भी था कि कदाचित ये चालकोट के जमींदार सर टॉमस लूसी के जो पार्क था, उद्यान था, से हिरण की चोरी की की और कानूनी कार्रवाई के भय से उन्हें अपना जन्म स्थान छोड़ना पड़ा। अर्थात ये कानूनी कार्रवाई के भय के कारण भी ये अपना जन्म स्थान छोड़ करके लंदन, इंग्लैंड चले गए। ओके दोस्तों, इसके बाद इनका विवाह सन पंद्रह में एन हैथवे से हो चुका था और सन पंद्रह के लगभग शेक्सपियर लंदन आए। शुरू में इन्होंने एक रंगशाला में किसी छोटी सी नौकरी पे काम करना पड़ा इनको, किंतु <coughs> कुछ दिनों के बाद वे लॉर्ड चैम्बरलेन की कंपनी के सदस्य बन गए और लंदन की प्रमुख रंगशालाओं में ओके समय समय पर अभिनय में भाग लेने लगे और 11 वर्ष के बाद 11 वर्ष के कठिन संघर्ष के बाद सन पंद्रह सौ छियानवे में ये स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन दोबारा लौट आए और अब तक ये काफ़ी पैसा कमा चुके थे। ओके, अब इन्होंने अपने परिवार के आर्थिक व्यवस्था को बहुत मजबूत बना लिया और सन पंद्रह सौ सत्तानवे में इन्होंने धीरे धीरे नवनिर्माण एवं विस्तार किया। फिर क्या हुआ, विलियम शेक्सपियर जब 18 वर्ष के हुए तब उनका विवाह एनी हैथवे से हुआ। इनकी तीन संतानों को जन्म दिया। ओके, एनी हैथवे ने इनकी पत्नी थी, उन्होंने तीन संतानों को जन्म दिया। उसमें से <coughs> दो जुड़वा थी। ओके, पहली बड़ी बेटी का नाम इनका सुसाना था ओके, जो कि लगभग मैरिज के छः महीने बाद ही इनका जन्म हो गया। इसके बाद इनको ट्विंस हुए हैमनेट और जुडिथ। हैमनेट की जो है मृत्यु हो जाती है, कुछ अननोन काजेज होते हैं और उस समय हैमनेट की आयु ग्यारह वर्ष होती है। सुसाना की जो मैरिज होती है वो जॉन हॉल से होती है, जो कि फिजिशियन दिखाए जाते हैं, और जुडिथ की मैरिड होती है थॉमस क्विन क्विनी से। अगला, विलियम ने संभवतः स्ट्रेटफोर्ड ग्रामर स्कूल में पढ़ाई की। वह जीविका की तलाश में <coughs> पंद्रह सौ सतासी में लंदन चले गए, जहां वो एक अभिनेता और नाटककार बने। पंद्रह सौ बानवे तक विलियम शेक्सपियर रंगमंच की दुनिया में लगभग <coughs> मशहूर हो चुके थे। इसी साल रॉबर्ट ग्रीन नामक व्यक्ति ने विलियम शेक्सपियर का नाम चुनकर एक लेख लिखा और उनका मजाक उड़ाया था। ओके, उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा एक स्थानीय स्कूल स्ट्रेटफोर्ड ग्रामर स्कूल से की थी। अपनी पिता की बढ़ती आर्थिक मुश्किलों के कारण उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़कर छोटे मोटे धंधे में, छोटे मोटे बिजनेस में इन्हें लग जाना पड़ा। इसके बाद उन्होंने जीविका की तलाश में ये जो हैं पंद्रह सौ सतासी में लंदन चले गए और लंदन में उन्होंने एक रंगशाला में धीरे धीरे दोस्तों अभिनय किया, काम किया, किंतु कुछ दिनों के बाद ये लॉर्ड चैम्बरलेन की कंपनी में सदस्य बन गए और लंदन की प्रमुख रंगशालाओं में समय समय पर अभिनय में भाग लेने लगे, जहां वो एक अभिनेता और एक नाटककार बने। लंदन जाने का एक इनका कदाचित कारण मैं पहले भी इसको डिस्कस कर चुका हूँ कि सर थॉमस लूसी के उद्यान से हिरण की चोरी करने का भी था और जिसके कारण इनको कानूनी कार्रवाई का भय था और अपने जन्म स्थान को इन्होंने छोड़ दिया दोस्तों। इसके बाद स्कूली पढ़ाई को पूरी करने के बाद शेक्सपियर ने पंद्रह सौ बयासी में एनी हैथवे से शादी कर ली। ये बेटा नोट कर ली, इसको नोट कर लीजिएगा इस डेट को कि इनकी विलियम शेक्सपियर की शादी एनी हैथवे से कब हुई, तो पंद्रह सौ बयासी में। जब इन्होंने शादी की तो उस समय विलियम शेक्सपियर की उम्र 18 साल थी और एनी हैथवे की उम्र 26 साल की थी। ओके, एनी हैथवे का जन्म स्ट्रेटफोर्ड के ही एक गांव ओके सॉट्रे में हुआ था और वे वहीं पर पली बड़ी थीं। इसके बाद विलियम हैथवे इनसे उम्र में लगभग आठ साल बड़ी थी दोस्तों। ठीक है, बाकी का जीवन स्ट्रेटफोर्ड में ही बिताया। आगे के वर्षों में एनी और उनके बच्चे उनके साथ स्ट्रेटफोर्ड में ही रहने लगे, जबकि शेक्सपियर लंदन में काम करने लगे। हालाँकि हम ये नहीं जानते कि शेक्सपियर कब लंदन आए और कब वहीं स्थायी रूप से काम करने लगे। उनके एक छोटे बेटे हैमलेट की मृत्यु, हैमनेट की मृत्यु ग्यारह वर्ष की आयु में पंद्रह सौ छियानवे में हो गई। तो ये डेट याद रखोगे कि पंद्रह सौ छियानवे में इनके पुत्र की हैमनेट की मृत्यु हो जाती है, जिसकी उम्र कितनी होती है उस समय ग्यारह वर्ष होती है। और इनकी बड़ी बेटी सुसाना का विवाह स्ट्रेटफोर्ड के एक मशहूर डॉक्टर जॉन हॉल से हो गया। सुसाना के सबसे पहले बच्चे एलिजाबेथ, जो कि एक लड़की थी, सुसाना की भी सबसे पहले बच्चे का नाम एलिजाबेथ था और वो उसका नाम लड़ वो भी एक लड़की थी, का जन्म वर्ष 1608 में हुआ। उनकी दूसरी बेटी जुदिथ का विवाह वर्ष 1616 में शेक्सपियर की मृत्यु के पहले ही वहीं के एक ओके विंटनर थॉमस किनी से हो गई। किससे? ये नाम नोट डाउन कर लीजिए, विंटनर थॉमस किनी से हो गई जुडिथ की शादी। शेक्सपियर ने बहुत सा काम पंद्रह सौ नवासी से लेकर के 1613 के समय <coughs> एक्टिव ईयर कह सकते हो इसको, ओके, में ही किया है। उनके प्रारंभिक लेख और नाटक साधारणतया कॉमेडी होते थे। बाद में 1608 तक उन्होंने दुखांत यानी कि ट्रेजेडी नाटक लिखे, जिसमें Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth भी शामिल हैं। ये इनकी चार प्रमुख ट्रेजेडी हैं दोस्तों। अपने अंतिम समय में उन्होंने दुख और सुखांत यानी कि कॉमेडी और ट्रेजेडी नाटकों का लेखन किया, जिनमें कुछ रोमांचक नाटक भी शामिल हैं। उनके बहुत से नाटकों को प्रकाशित भी किया गया। 1623 में शेक्सपियर के दो दोस्त और अनुयायी अभिनेता जॉन हेमिंग हेमिंगस और हेनरी कंडेल ने मिलकर उनके मरणोपरांत फर्स्ट फोलियो को प्रकाशित किया। 20 से 21वीं शताब्दी में मॉडर्न कवियों ने उनके कार्यों को दोबारा खोज निकाला और रूपांतर करने कर उसे प्रकाशित करने लगे थे। अंतिम नाटकों में शेक्सपियर के परिपक्व जीवन दर्शन मिलता है। महाकवि को अपने जीवन में विभिन्न प्रकार के अनुभव हुए थे ओके, जिनकी झलक उनकी कृतियों में दिखाई पड़ती है। प्रणय विषयक सुखांत नाटकों में कल्पना विलास है, यानी कि बहुत सारी काल्पनिक चीज़ों को भी उन्होंने लिखा है। और कवि का मन ऐश्वर्य और यौवन यौवन की विलासताएँ भी कई कई कृतियों में देखने को मिलती हैं। सुखांत नाटकों में ऐसे दुखांत दुखद अनुभवों को अभिव्यक्ति है जो जीवन को विषाक्त बना देते हैं। शेक्सपियर के कृतज्ञ कृतित्व के प्रणीत ऐसे नाटकों की रचना में हुई जिनमें उनकी सम्यक बुद्धि का प्रतिफलन हुआ है। जीवन में दुख के बाद सुख आता है, इसीलिए विचार और व्यवहार में समानता लाना बहुत ज़रूरी है। इन अंतिम नाटकों से ये निष्कर्ष निकलता है कि हिंसा और प्रतिशोध की अपेक्षा दया और क्षमा अधिक महत्वपूर्ण है। अपने गंभीर नैतिक संदेश के कारण इन नाटकों का विशेष महत्व है। दोस्तों, विलियम शेक्सपियर को अंग्रेजी भाषा के सर्वश्रेष्ठ साहित्यकार और नाटककार के तौर पर जाना जाता है। 26 अप्रैल पंद्रह को इंग्लैंड के स्ट्रेटफोर्ड में जन्मे शेक्सपियर को <coughs> Bard of Avon, Bard of Avon होगा दोस्तों, बाय मिस्टेक हेवन लिख गया, बार्ड ऑफ एवन की उपाधि दी गई। जिस वर्ष शेक्सपियर पैदा हुए थे उसी वर्ष क्रिस्टोफर मार्लो का भी जन्म हुआ था। शेक्सपियर के पिता जॉन दस जॉन शेक्सपियर दस्ताना का काम करते थे। माना जाता है कि वो स्ट्रेटफोर्ड के एक गणमान्य नागरिक थे। उस जमाने में स्ट्रेटफोर्ड एक छोटा नगर था जिसकी आबादी डेढ़ हज़ार से लेकर के दो हज़ार तक थी। सन पंद्रह सौ बानवे से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे के बीच तक प्लेग फैलने के कारण लंदन के सभी थिएटर बंद कर दिए गए। इस दौरान विलियम शेक्सपियर ने दो ने पद्य की दो पुस्तकें लिखी। सन पंद्रह सौ तिरानवे में उन्होंने वेनिस एंड एडोनिस की रचना की और मैं वेनिस और एडोनिस के ऊपर एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। अगर <coughs> आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जा कर के ज़रूर देख लें। दोस्तों, इसके बाद पंद्रह सौ तिरानवे में ही इनकी रेप <coughs> सॉरी पंद्रह सौ चौरानवे में द रेप ऑफ ल्यूक्रीज की रचना की। नाटक लेखन के जरिए विलियम शेक्सपियर समृद्धि हासिल करते गए और ये प्रसिद्ध होते चले गए। सन पंद्रह सौ सत्तानवे में स्ट्रेटफोर्ड में साठ पाउंड की कीमत चुकाकर एक मकान और बगीचा खरीद लिया था। अपने निधन के पहले उन्होंने 25 मार्च 1616 को अपनी वसीयत तैयार की थी और तेरह तेईस अप्रैल 1616 को विलियम शेक्सपियर <coughs> का देहांत हो गया। इनके कुछ कार्य देख लो दोस्तों। विलियम शेक्सपियर एक नाटककार और अभिनेता के साथ साथ अंग्रेजी कवि भी थे। पंद्रह सौ तिरानवे और चौरानवे में अपनी नाटक कला के साथ साथ उन्होंने कविता लिखने की कोशिश की कर दी। उन्होंने उस समय दो कविता वीनस एंड एडोनिस और द रेप ऑफ ल्यूक्रीस लिखी, जिनमें से दोनों कविताएँ हेनरी रैथस्ले साउथैम्पटन के अर्ल को समर्पित थीं। वीनस एंड एडोनिस कविता में वीनस की यौन उन्नति और एडोनिस के एवेंचुअल रिजेक्शन को दर्शाया गया है। द रेप ऑफ ल्यूक्रीस, जैसा कि नाम से पता चलता है कि कविता में ल्यूक्रीस के भावात्म भावनात्मक टर्मोइल को प्रस्तुत किया है, जिसका तुकाइन टर्क्वाइन ने रेप किया था और दोनों ही कविता बहुत ही लोकप्रिय रहीं। साथ ही इसे अक्सर छापा जाता था। शेक्सपियर के A Lover's Complaint, the Phoenix and the Turtle कविता भी लिखी। इस कविता में एक महिला की संक्षिप्त कहानी बताई गई है जो कि अपने प्रेमी द्वारा प्रलोभन के प्रयासों के कारण पीड़ा में थी और फोनिक्स एवं प्रेमी की मौत के शोक को भी अभिव्यक्त किया गया है। इनके कुछ महत्वपूर्ण विचार हैं जो हिंदी में ट्रांसलेट किए गए हैं। दोस्तों जरा सोचिए, एक मिनट देर जाने से अच्छा है तीन घंटे पहले जाएँ। मैंने समय को बर्बाद किया और अब समय मुझे बर्बाद कर रहा है। स्वर्णिम काल हमारे सामने है, ना कि पीछे। खाली बर्तन सबसे अधिक शोरगुल करते हैं। मैं तुम्हें बुद्धिमत्ता की लड़ाई के लिए ललकारता हूँ, परंतु मैं यह देख रहा हूँ तुम निहत्थे हो। कायर व्यक्ति मृत्यु से पहले कई बार मरते हैं और बहादुर सिर्फ एक बार। हमारी किस्मत तारों और ग्रहों के बस में नहीं, बल्कि हमारे बस में है। महानता से बिल्कुल भी ना डरें। कुछ लोग महान पैदा होते हैं तो कुछ महानता हासिल करते हैं और कुछ लोगों में महानता समाहित होती है। यदि तुम प्यार करते हो और तुम्हें कष्ट मिलता है तो और प्यार करो। जिस तरह अपने विचारों से तुम महान हो, उसी तरह अपने कर्मों से भी महान बनो। अंत वाला तो सब भला। ये सब दोस्तों ये विचार किसके हैं? विलियम शेक्सपियर के।
हम ये जानते हैं कि हम क्या हैं, <coughs> लेकिन हम ये नहीं जानते कि हम क्या बन सकते हैं। एक छोटी सी मोमबत्ती का उजाला कितनी दूर तक जाता है, उसी तरह बुरी दुनिया में एक अच्छाई कुछ समय तक प्रकाशित रह पाती है। रोने से दुख कम हो जाता है। ओके, हमारा, जब हमारा जन्म होता है तब हम रोते हैं, क्योंकि तब हम मूर्खों के इस विशाल रंगमंच पर आ जाते हैं। एक पुरानी कहावत है कि जो मुझ पर भी लागू होती है, जो खेल आप नहीं खेल रहे हैं उसे आप हार नहीं सकते। दूसरों से मदद की उम्मीद ही हर बुराई की जड़ है। ना उधार लो ना कर्जा दो। इनकी मृत्यु कब हुई दोस्तों? मृत्यु के बारे में डिस्कस करते हैं। वे लंदन के नामी गिरामी नाटक कंपनियों में निवेश कर अपने लेखन और अभिनय से काफ़ी धनी हो चुके थे। उन्होंने अपने पैसे का ज़्यादातर हिस्सा स्ट्रेटफोर्ड के रियल एस्टेट में निवेश कर दिया। इसी नगर के दूसरे नंबर पे सबसे आलीशान घर न्यू प्लेस पैलेस को पंद्रह सौ सत्तानवे में खरीद लिया। शेक्सपियर ने अपने नाटक, अंतिम नाटक द टू नोबल किन्समैन को अपने दोस्त जॉन फ्लेचर के सहयोग से 1913 में पूरा किया। उनकी मृत्यु तेरह सॉरी तेईस अप्रैल सोलह सौ सोलह में हुई। हालाँकि हम उनकी मृत्यु के स्पष्ट कारणों के बारे में अभी तक कुछ भी नहीं जानते। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।